सूरज का एक बड़ा हिस्सा अपनी सतह से टूट गया है और अब एक बवंडर की तरह उसके चारों ओर चक्कर लगा रहा है। इससे scientist हैरान हैं। वो पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि ये कैसे हुआ। इस घटना को Nasa के जेम्स वेब टेलीस्कोप ने रिकॉर्ड किया है। इस वीडियो को पिछले हफ्ते space weather forecaster doctor Tamitha Skov ने ट्विटर पर शेयर किया था। सूरज से सोलर फ्लेयर्स निकलती रहती हैं। इससे धरती पर कम्युनिकेशन पर असर पड़ता है। इसलिए वैज्ञानिकों को चिंता सता रही है कि इस बार तो सूर्य का एक हिस्सा टूटकर अलग हुआ है। scientist ये समझने की कोशिश कर रहे हैं कि इस लेटेस्ट डेवलपमेंट का धरती पर क्या असर होगा। नॉर्थ पोल के पास एक हिस्सा मुख्य फिलामेंट से टूटकर अलग हो गया और अब सूरज के चारों ओर एक बड़े भंवर के रूप में चक्कर लगा रहा है। सोलर फ्लेयर के टूटने पर कभी ऐसा भंवर नहीं देखा गया है। Nasa के अनुसार पहले ऐसी कई तरह की घटनाएं हुई हैं, लेकिन इस नई घटना ने चिंता बढ़ा दी है। स्पेस scientist अब इस अनोखी घटना के बारे में ज्यादा जानकारी इकट्ठा करने में जुट गए हैं। इसके चलते सूरज पर 24 घंटे नजर रखी जा रही है। स्पेस Weather डॉट कॉम की एक रिपोर्ट के अनुसार मंगलवार को एक मध्यम आकार के सोलर फ्लेयर के कारण पैसिफिक ओशन में एक शॉर्ट वेव रेडियो ब्लैकआउट हुआ था।